असलाम लेकुम मैं हूँ गुलाब अली और आप देखरें टेक्निकल गुलाब यूट्यूब चैनल दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप वाटसेप पे 30 सेकंड से उपर जो एन वीडियो स्टेटस किस तरह से अपलोड कर सकते हैं आपको पता होगा कि वाटसेप पे जो स्टेटस हम अपलोड करते हैं वो 30 सेकंड से उपर अपलोड नहीं होता है ज्यादा से ज्यादा 30 सेकंड तक होता है आज हम आपको इस वीडियो में सिखाएंगे कि आप 5 मिनट या 4 मिनट के वीडियो को या उसे उपर वाले वीडियो को किस तरह से अपलोड कर सकते हैं अपने वाटसेप स्टेटस पे तो दोस्तो वीडियो को आखिर तक देखना है अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और कामेंट करें नाइस गूड का साथ में हमारी यूट्यूब चैनल टेकनिकल गुलाब को सब्सक्रेब करके घंटी को लाजमी दबाना है तो मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले आपको एक एप्लिकेशन की जरूरत पढ़ेगी जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है पर मैं आखिर में बता दूँगा कि आपने किस तरह से डाउनलोड कर लेना है सबसे पहले मैं उनको ओपिन कर लेता हूँ ठीक है दोस्तों जैसे ही मैं ओपिन करूँगा तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा तो ये देख सकते हैं आपके पास भी इस तरह का इंटरफेस आएगा यहां पर दीन आप्शन दिखाई दे रहे हैं यहां पर फर्स्ट आफ आप्शन है इंपोर्ट वीडियो ठीक है ये देखें इंपोर्ट वीडियो है इसके उपर आप जैसे ही किलिक करेंगे तो आप अपना वीडियो आइड करेंगे मैं वीडियो आइड कर लेता हूँ सबसे पहले ठीक है दोस्तो ये वाला मैं वीडियो आइड करता हूँ तो मैंने इसके उपर क्लिक कर दिया ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वीडियो है दोस्तों पांच मिनट 31 सिकंड का ये आपके सामने है पांच मिनट 31 सिकंड का और रही बात नीचे अगर 15 सिकंड से छोटे छोटे टुक्रे करूंगा तो ये 23 स्प्लेट मतलब 23 मतलब हो जाएंगे अगर 30 सिकंड के मैं करूंगा यहां पर यह देखें सबसे पहले वाटसेप स्प्लेट है ठीक है और यहां पर मैं आपको दिखाई देता हूं कि अगर 15 सिकंड वाले छोटे छोटे वीडियो में बनाऊंगा कट करके तो यहां पर आप देख सकते हैं यह लिखा आ रहा है कि आप 23 स्प्लेट बना सकते हैं अगर बात रही कि 30 सिकंड क की बात की जाए यहां पर तो कस्टम मतलब के बीच में से जो मतलब अपने हाथ के वीडियो मतलब के छोटे छोटे और ट्रिम की बात की जाए तो अपनी मर्जी के जहां से आप कट करना चाते हैं वीडियो वहां से आप कट करके अड़ कर सकते हैं अब वाटसाइप स्प्ल एक हमारा वीडियो बन जाएगा जी हाँ तो मतलब के छोटे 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 बारा णाटका बन जाएगे और वो बारा 30 30 सेकंड जर्ब करेंगे और कोई भी हमारा ट् Γर्ण बृटवार वीडियो चलता रहता हुआएग्गे उनको मतलब के छोटे छोटे पार्ट लगेंगे पर उनको ये नहीं पता चलेगा कि ये पूरा वीडियो चार मिनिट का है पांच का है दस का है मतलब उनके पास पूरा का पूरा वीडियो चलेगा जैसे कि नार्मल वीडियो चलता रहता है अगर आप ये काम करने के बाद आपने क् कह रहा है कि आप quality कौन सी रखना चाहते हैं 1080 या फिर 720 या 420 अगर आप 1080 रखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें ठीक है वरना आप जो भी quality मतलब के अच्छी quality 1080 की इसकी original है मैं 720 पर क्लिक करूंगा तो यहाँ 720 क्लिक करके यहाँ पर start के उपर क्लिक करेंगे start पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यह running हो जाएगे मैं क्लिक कर देता हूं यह देखे running शुरू हो गए और यह जो है ना कह रहा है नीचे minimize and notify when done मतलब के अगर आप minimize करना चाहते हैं तो इसके उपर क्लिक करें और यह 100 पर जब कंप्लीट होगा तो आपको एक notification देगा कि यह complete हो चुका है और आप जो वीडियो चोटे-चोटे वीडियो हैं उनको आसानी तरीके से अपने WhatsApp status पर upload कर सकते हैं यह हो गया मतलब के छोटे-चोटे पार्ट्स चोटे-चोटे पार्ट्स बनाता है यह application ठीक है इस application का नाम मैं आपको लास्ट में बताऊंगा किस तरह से download होता है अब दूसरा जो एक यह एक पार्ट हो गया आप दूसरे पार्ट की तरफ चलते हैं अगर आप यह सोचते हैं कि मैं एक ही बार में एक ही दफ़ा मतलब के पांच मिनट का वीडियो upload करूं उसके लिए आपको क्य download करना चाहते हैं तो मैंने इसका भी link मैंने description में दे दिया है वो भी आखिर मैं आपको समझा दूँगा ठीक है जी भी WhatsApp को जैसे ही आप open करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का सीन आएगा आपने क्या करना है सबसे पहले WhatsApp status upload करने से पहले आपने क्या करना है इस three dot में क करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं काफी सारे option आ रहा है हमारा main topic है पांच मिनट का वीडियो upload करना एक ही time ठीक है तो हम क्या करेंगे दोस्तों home screen के उपर click करेंगे home screen के click करने के बाद यहां पर आपको status का एक button मिल रहा है इसके उपर click करेंगे तो थोड़ा सा 5-minute video instead of 30 seconds as a status note only your users can see the full status मतलब के अगर आप पांच मिनट की video upload करते हैं यहां से yes करते हैं मतलब के allow करते हैं तो आपको जो है न यह जो पांच मिनट की video आपके वो बंदे देखेंगे जो के third party WhatsApp यूज़ करते हैं जैसे के your WhatsApp, FM WhatsApp या फाहद WhatsApp हो गया तो यहां पर on कर देना है आपने यहां पर on करने के बाद आपने back चले जाना back चले जाने के बाद मैं status में जाता हूँ और यहां से मैं वो ही वाला video upload करता हूँ जो मैंने आपको already बोला हुआ है जो के 5-minute का video है ठीक है यहां से मैं वो add कर देता हूँ आपके सामने दोस्तो यह वाला है ठीक है और यह आपको दिखाई देगा बिल्कुल भी पांच मिनट का यह थोड़ा सा रनिंग हो रहा है थोड़ा सा वेट का लेते हैं आपके सामने ही मैं वीडियो को कोई कट शट नहीं करता हूं यह मतलब कि डारेक्टली स्टेटस पर मैं चला गया और डारेक् हैं दोस्तों यह कंप्लीटली शो हो चुका है और यहां पर बात की जाए तो यह 89 इंबी की है और पांच मिनट की कंप्लीट वीडियो है ठीक है आप देख सकते हैं दोस्तों मतलब के पांच मिनट की कंप्लीट वीडियो है अगर मैं इसको सेंड करता हूं अपलोड करता तो ये डारेक्ट पांच मिनट की डारेक्ट ली ये पांच मिनट की वीडियो चली जाएगी मतलब ये होगा कि जो नार्मल वाटसाइप है प्ले स्टोर वाला ये उनको 30 सिकंड ही दिखाई देगा पर जिनके पास third party application है जैसे के यो वाटसाइप, FM या फिर GB वाटसाइप उनको फुल पांच मिनट की वीडियो दिखाई देगी अगर दो तरीके मैंने बताएं दोनों में से जो आपको अच्छा लगे या 30 सिकंड के आप पार्ट कर लें ठीक है जो मैंने पहले वीडियो मतलब इसी वीडियो में पहले बताया कि आप 30-30 seconds के part करें और वो 30 seconds के part आपके save हो जाएंगे जो मैंने pressing पहले बताया वो save करने के बाद आपने उसी उनी वीडियो को आप नीचे share का बटन आ जाएगा share कर देना तो directly वो वीडियो आपके WhatsApp पे share हो जाएंगे पर मसला ये होगा वो सब ही को दिखाई देंगी वो 30-30 seconds के आपके part होंगे ये वाला जो है वो directly 5 minutes का हो रहा है ठीके तो आपको जो मतलब अच्छा लगता है तो यहाँ पर अगर मैं send करूँगा तो ये directly 5 minutes का चला जाएगा अगर बात करते हैं इसकी split की तो दोस्तों ये split जो है आपको 30-30 seconds के part करेगा ये देखें 30-30 seconds के part करेगा और आपने क्या करना है save के उपर किलिक करना है जैसे save के उपर किलिक करेंगे उसके बाद 720 जो भी आपको अच्छा लगे start के उपर किलिक करना है और ये जब complete आपका हो जाएगा दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि आपको एक share का button देगा बोलेगा कि आप share करें आगे whatsapp पे जैसी whatsapp पे share करेंगे तो आपके 30-30 seconds के टुकरे बन जाएगे और वो सभी आपके ये जो whatsapp status है देख सकेंगे दोस्तों दोनों तरीके में से आपको कौन सा अच्छा लगा आप नीचे comment करके मुझे बता सकते हैं ठीके आज का वीडियो था कि हम 5 मिनट का या 4 मिनट का 10 मिनट का वीडियो whatsapp status पे किस तरह से upload कर सकते हैं कुमेंद करुएंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया अगर पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को Like करें और download करने का तरीका मैं आपको Last में बता रहा हूं कि Video Split s Science delegates का डालोड करने का तरीका ये है दोस्तों आपने क्या करना है वीडियो को Like करना है साथ में हमारे YouTube चैनल टेकनिकल गुलाब को सब्सक्रेब करके घंटी को दबाना है उसके बाद आपने इसी टाइटल पे जो वीडियो सुन रहा है इसी वीडियो के टाइटल पे किलिक करेंगे तो आपको नीचे डिस्क्रेप्शन में एक लिंक मिल जाएगा उसके उपर किलिक करेंगे पहला लिंक है दोस्तो वीडियो स्प्लेटर का जो के 30-30 सिकंड के पार्ट पर बनाएगा मतलब के दूसरा जो लिंक है वो है जीबी वार्ट सेप का अगर दोनों में से जो आपको अच्छा लगे वो ही डाउनलोड करें जीबी वार्ट सेप में ये होगा कि आपका जीबी वार्ट सेप वाले ही बन्दे देख सकेंगे पर 30 सिकंड वाले सारे देख सकेंगे अगर इस से बेचते हैं आप पूरा वीडियो पांच मिनट वाला तो पूरा वर्ट आपका देखा गया जिनके पास आपके वार्ट सेप कांटेक्ट सेव है तो यही वीडियो था मैंने स्टेप बाइ स्टेप आपको समझाया उमेंद करूँगा कि आपको पसंद आए अगर पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें कामेंट करें नाइस गूड और लास्ट में यही बोलूँगा हमारे चैनल को सब्सक्रेब करके घंटी को लादमी दबानाए ओकेल आफेस गूडबाई